बीच सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सतर्कता की जरुवत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दोरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की सौंस्ताओं को देश के नागीकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की जरुवत है विशेश कर कंटेन्मेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये 130 करोड देश वाच्चों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लोकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्राथ्मिक्ता रही ऐसी स्थिति ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न ज़ले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोय समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉगडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में सीधे इकतिस हजार करोड रुपिया जमा करवाए गए है इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में अठारा हजार करोड रुपिये जमा हुए है इसके साथ ही गाओं में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिये खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुक्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाए गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूँ साथियो हमारे यहां वर्षा रूत्व के दोरान और उसके बात मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपर निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गणेश चतूर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बियू है नवरात्री है दुर्गापूजा है दशारा है दिपावली है छठी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोर लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोर से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदश्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त मुहया कराया जाएगा और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्वे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की बवस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवशक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही है तो इसका स्वरे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंति किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाईत्व निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुदे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ उन्हें नमन करता हूँ साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेज करेंगे हम गरीब, पीडीत, शोसीत, बंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहतियाद बढ़ते हुए economic activities को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब local के लिए vocal होंगे इसी संकर्प के साथ हम 130 करोड देश्वासियों को मिल जुल करके संकर्प के साथ काम भी करना है, आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सबसे प्रार्थना करता हूँ, आपके लिए भी प्रार्थना करता हूँ, आप से आंगरह भी करता हूँ, आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए, गमछा, फेस कवर, मांस, ये हमेशा उप्योग कीजिए, कोई लाप परवाही मत बरती है इसी आगरह, इसी कामना के साथ, मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ, दन्यवाद अईगा झालन करते है झालन के सभी मत बहुत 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 बहुत